कि नमस्ते आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप टेलेग्राम स्ट्रिंग सेशन जनेरेटर बॉट कैसे क्रियेट कर सकते हिरोकू के ऊपर और यह बैंड भी नहीं होता है हिरोकू पर तो सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब में वीडियो भेजिक ही सर्थ सकते हैं और मैं करने के बाद अगा उपन करना में में आपको करने यहाइव देना और यहाँपर क्लिक कर देना एंड एंट है इसके बाद क्रियेट क्रिस कर देना clearly ग्रेंग और नारे अकाउंट के अदर जैसा कि आप यहां पर देख सकते मेरा टेलेगराम अकाउंट के यूजर ने में वह लिखा रहा है यहां पर वाइबाट 827 ओके इसके बाद क्या करना है आपको एक हिरोकु पर अकाउंट क्रियेट करना होगा अगर आपको नहीं पता कि आप हिरोकु पर कैसे अकाउंट क्रियेट कर सकते हैं तो आप हमारे description में दी वीडियो को देख सकते हैं how to create account on Heroku Heroku पर account create करने के बाद मैंने आपको दिखा देता हूं मैंने already Heroku पर account create करा हुआ है ठीक है और मैंने login भी करके रखा है तो मैं यहां पर क्या करूंगा आपको यहां पर अपने जो repo है उसका URL copy करना है copy link address करके आपको इस link को अपने browser के अदर open करना है और इसके बाद आपको यहां पर scroll down करना और आपको इस जो link दिखाए दे रहा है यह डिपलोई link, Heroku deploy link आपको इस link को copy करना है copy किया और इस page को यहां पर close कर दे और इसे page इसकी link को यहां पर paste कर ले इसके बार हमारी जो repo का link था जो हमने पहले copy किया था आपको उसे copy करना है और आपको यहां पर दिखाई देरा template is equal to is equal to के बार जो भी लिखा हुआ है आपको उसे replace कर देना है हमारी repo के URL के साथ तो यह हमारा जो है deploy link बन जाएगा हमारे bot का हिरोकू के उपर तो आपको यह जो URL address से copy कर रहा है और यहां पर आके मैं जाओंगा अपने हिरोकू account के पास और यहां पर इसे open करूंगा इसके बाद आपको अपने यहां पर नेम देना होगा तो मैं और आप यहां पर यहां पर सिर्फ small letters यूज करें तो मैं आप देता हूं string session bot ओके और यह हमारा name यहां पर अवेलेबल नहीं हो तो मैं आप यह नमबर देता हूं कुछ 102 और हमारा अपने टेलिग्राम की API ID और API hash एंटर कर रहा है हाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा अगर आपको नहीं पता कि आप अपने टेलिग्राम की API ID और API hash कैसे generate कर सकते हैं तो आप हमारी description में दे हुई वीडियो को देख सकते हैं तो मैंने अपना यहाँ पर API ID और API hash एंटर कर दिया है आप यहाँ पर दे सकते हैं इसके बाद आपको यहाँ पर आपने टेलिग्राम का बॉट टोकर एंटर करना जो कि आपको बॉट फादर से बिलता है अगर आपको नहीं पता कि एक simple टेलिग्राम बॉट कैसे create करते हैं फोर सब्सक्राइब के तौर पर यूज कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर यूज कर लेता हूं अपने चैनल को ग्रेमेटर अंडर्सकूर बॉट्स तेक है यह वैसे optional है आप इसे चाहिए तो skip कर सकते हैं अब मैं यहाँ पर deploy आप पर click कर दूँगा इसके बाद और हमारा जो bot होगा अब यहाँ पर deploy होना start हो चुका आप यहाँ दे सकते हैं तब तक के लिए मैं क्या करूँगा यह मेरा bot link है testbot at the rate 658 इसे मैं क्या इसे अड़ कर दूँगा यह अपने चैनल के अंदर ऐस इन एड्मिनस्टेटर इसे आड कर दूँगा और मिला छो bottom यहाँ पर अल्रेडी चैनल के अंतर एड करा हुआ है एस अन आड्मिनस्टेटर तो मेरे को दुबार आड करने की जरूत नहीं पड़ेगी अबहुँद यहां पर बद यहां पर स्वराइब करें करें दी हैं तो आप यहां पर दे सकते हैं कि हमारे जो सब्सक्राइब करना जाए C view logs के उपर क्लिक करना है और यह आपके logs है ठीक है आपको इन logs को क्या करना है save करना है और यह आपको download के इंतर आपके logs मिल जाएंगे कि इस log को आपको हमारे support group पे share करना है और मेरे को admin को tag करना है या किसी से भी हमारे support group पे help लेनी है कि आपका जो water वो start नहीं हो रहा है ठीक है हमारे support group का link आपको description box में मिल जाएगा जहां से आप हमारे support group को join कर सकते है टेलिग्राम के उपर तो हमारे जो बाट यहां पर work कर रहा है हमारी आज की वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और एक और जीज़ अगर आपको इस बाट को यूज करना चाहते हैं तो आप मैं अपने भी बाट का लिंक इस वीडियो के description box में दे दूँगा और इस वीडियो के description में भी आपको हमारे बाट का लिंक मिल जाएगा Thank you so much guys